ओम शांति। आज त्रिमूर्ति दादियों के अमृत वचन में हम आदरणीय गुलजार दादी जी के अमृत वचन सुनेंगे और दादी जी के क्लास का टॉपिक है, मुरली सुनते हर पॉइंट का स्वरूप बनते जाओ तो कभी थकावट व सुस्ती नहीं आएगी। मुरली सुनते हर पॉइंट का स्वरूप बनते जाओ तो कभी थकावट व सुस्ती नहीं आएगी। दादी जी कहती हैं, जब मुरली सुनते हैं तो बाबा जो पॉइंट कह रहा है उस पॉइंट का अनुभव करते जाएं और सुनते जाएं तो नींद या भारीपन कभी नहीं आएगा। किस विधि से मुरली सुननी है, किस स्थिति में रहकर हमें मुरली सुननी चाहिए, तो दादी जी बहुत अच्छी बात बता रहे कि बाबा जो पॉइंट कह रहा है उसे सुनते सुनते अनुभव भी करते जाएं और साथ में सुनते जाएं। दोनों एक साथ हो तो नींद या भारीपन कभी नहीं आएगा। जैसे कोई खुराक खाए तो ये मन की खुराक है ना, तो खाना खाते समय कोई सोते हैं क्या? खाते समय कोई सोता है? नहीं सोता। तो मन भी उस समय क्या कर रहा है? ज्ञान की खुराक खा रहा है। तो आंखें बंद कैसे हो सकती है फिर? सोए तो फिर खाना कहाँ जाएगा? तो यह भी मन का भोजन है, तो मन नाचना चाहिए ना। हमेशा मुरली जब हम सुनते हैं तो ये नहीं समझें कि बाबा क्लास के लिए मुरली चला रहे हैं, बहुत बैठे हैं ना, लेकिन नहीं, बाबा मुरली द्वारा पर्सनल मेरे से बात कर रहा है। कितनी सुंदर बात है। ये अनुभव करें कि बाबा खास मेरे सामने बैठकर सिर्फ और सिर्फ मुरली के द्वारा मेरे से बात कर रहा है। क्लास में चाहे कितने भी लोग बैठे हैं, लेकिन ये अनुभव हो कि पर्सनली मैं बाबा से सुन रही हूँ। अब कोई मेरे से बात कर रहा हो तो उस समय झुटका खाएंगे क्या? आएगा झुटका जब कोई सामने बात कर रहा है तो? नहीं आता है। बाबा मेरे लिए आया है, मेरे लिए बाबा सुना रहा है और मेरा बाबा है, मेरे लिए आया है, मेरे लिए सुना रहा है और मेरा बाबा है। अगर इस स्मृति में बैठेंगे तो कभी भी मुरली सुनते हुए सुस्ती नहीं आएगी। साकार के समय मुरली के बीच में कोई ने अगर उबासी ली और बाबा की नजर पड़ गई तो बाबा फौरन कहता था, इसको उठाओ। बाबा को बिल्कुल पसंद नहीं था साकार बाबा को, क्योंकि बाबा को यही आता था कि कल्प में एक बार इतना दूर से शिव बाबा आके पढ़ाता है और यह ऐसे समय पर उबासी देवे।
टीचर का कितना अपमान है, इतना दूर से, और पाँच हजार वर्ष में सिर्फ एक ही बार वो आता है और बच्चे उबासी दे। तो जब जो बात जैसी बाबा कहते हैं उसी समय वैसा ही अनुभव करते जाएं। परम धाम कहा तो परम धाम की स्मृति आ गई, अगर सूक्ष्म वतन कहा तो वो स्मृति में आ जाए। भक्तों की बातें की तो मैं देवी के रूप में भक्तों को देख रही हूँ। तो जो बात बाबा कहता है उसी अनुभव में अगर हम होंगे तो नींद या भारीपन नहीं आएगा। जैसी बाबा की बात वैसी वैसी स्मृति, वैसा वैसा चित्र हम अपने अंदर लाते जाएं। मानो अतीन्द्रिय सुख का अनुभव हो रहा है तो नींद, अलबेलापन या सुस्ती आएगी क्या? तो हमेशा मुरली सुनने के समय हमें यह चेक करना है कि आज मेरे लिए बाबा क्या-क्या सौगातें लाए हैं। जैसे बच्चा क्या करता है, पिता के आने का इंतज़ार करता है ना कि पिता जब लौटेगा घर तो पता नहीं उनके बैग में मेरे लिए क्या-क्या सौगातें होंगी। और यहाँ तो हमारा पिता रोज़ हमारे लिए मुरली के द्वारा सौगातें लाता है। तो दादी कहती ये सोचो कि पता नहीं आज मेरे लिए बाबा क्या-क्या सौगातें लाया होगा। मेरा टीचर इतना दूर से आया है। वैसे भी कोई दूर से आता है तो उसका कितना स्वागत किया जाता है। ये तो पाँच हजार वर्ष के बाद बाबा हमारे लिए आता है। जैसे मेरा बाबा कहते हैं वैसे मेरे लिए आया हुआ है। यह पर्सनल भासना अगर हमारे पास होगी तो बहुत स्फूर्ति से मुरली सुनेंगे और अनुभव होने लगेगा कि बाबा हमारी झोली में इतने मोती डालकर ज्ञान रत्नों से भरपूर कर रहा है। तो हमारा अटेंशन मुरली सुनने में होना चाहिए। मुरली में बाबा ने जो कहा उसमें हाँ या ना नहीं किया तो बाबा कहता था ये कौन सा बुद्धू सामने बैठा है, ना हाँ करता है ना ना करता है, ना चेहरे पर कोई प्रकार की इमोशन है, कुछ भी दिखाई नहीं देता था बाबा को चेहरे पर। तो बाबा साकार में पूछता था कौन सा बुद्धू बैठा है सामने। इतना अटेंशन ब्रह्मा बाबा हमारे ऊपर देता था। बाबा शिक्षाएं भी देता तो प्यार भी इतना करता। ऐसे ही हमारी दादी की नेचर थी। समझो कोई छोटी बहन जाके दादी को कहती है, दादी आज ऐसा हुआ, मेरे को बहुत रोना आ गया, मेरे को फीलिंग आ गई। तो दादी कभी भी उनकी बात बड़ी बहन को सुनाएगी नहीं, उलहना नहीं देगी, लेकिन उनको ऐसा खुश करके भेजती थी, उसको ठीक कर देती थी। जनरल में क्लास करा के टोटल शिक्षा देगी, पर्सनल में इशारे से सुनाएगी, सीधा नहीं कहेगी कि तुमने ये किया।
किसी का दिल दुख जाए, हाँ, किसी के दिल को तकलीफ हो, ऐसे बात दादी कभी नहीं कहती। जनरल शिक्षा देती या तो इशारे में कहती। उस बात को दादी फिर दिल में नहीं रखती थी। ये भी बहुत बड़ी बात है। हम दूसरों की बातें बार बार सुनते सुनते उनके प्रति हम ऐसा सोचने लगते हैं, लेकिन दादी कभी ऐसा दिल में बातें नहीं रखती थी। दिल में अगर किसी बात की फीलिंग बैठ जाती है तो उसकी खुशी गुम हो जाती है, क्योंकि दिल में एक ही बात बैठेगी ना, दो तो नहीं बैठेगी। बीती हुई बात रिपीट होती रहती है तो खुशी गायब हो जाती है। इसलिए दिल में बाबा की बातों को बिठा दो। किसको बिठाओ दिल में? या तो बाबा को या बाबा की सुनी हुई मीठी मीठी बातों को। मुरली इतना प्यार से सुनो जो वही रिपीट होती रहे, दूसरी कोई बात आए ही नहीं। बस बाबा की मुरली सुनी और बाबा की बातें दिल में समा जाए। इतना अच्छी तरह, इतना प्यार से दादी कहती हमें मुरली सुनना है। और क्या स्मृति रखना है? बाबा मेरा है, मेरे लिए आया है और मुझे ही सुना रहा है। ये पर्सनल भासना हमें मुरली सुनते समय आनी चाहिए। चाहे हम हजारों के बीच में बैठ के मुरली भी क्यों ना सुने, पर ये सोचना है बाबा पर्सनल मेरे लिए आया है। जो जो सुनते जा रहे अनुभव करते जाएं। ये थी दादी जी की सुंदर अनुभव युक्त क्लास। अच्छा, ओम शांति।